Hello guys, स्वागत है आपका आज की इस Video में, जहां हम बात करने वाले हैं कि आप कैसे आपके laptop या फिर pc में app को download कर सकते हैं। तो अगर आपको भी जानना है कि आप आपके desktop से app को कैसे download करें तो इस Video को एंड तक देखना। तो चलिए आज के इस कमाल के Video को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस देखो, अगर आपको भी आपके pc या फिर laptop में से app को download करना है ना, तो यहाँ पर मैं आपको आज की इस Video में तीन तरीके बताने वाला हूँ जिससे कि आप जो है आपके pc या फिर laptop में app को download कर सकते हैं। तो अब मैं आपको बता दूं सबसे पहला तरीका। तो देखो, सबसे पहला तरीका कौन सा है जिससे कि आप जो है app को download कर सको। तो पहला तरीके जानने के लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले तो आपके pc या फिर laptop में जो है क्रोम ब्राउजर को ओपन कर देना है। अब मैं ज्यादा ये नहीं बोलने वाला हूँ pc laptop, अब मैं डायरेक्टली laptop बोलूंगा, ओके। तो अब हमें क्या करना है, देखो जैसे आप गूगल को ओपन कर दो ना, तो गूगल को ओपन करने के बाद यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन ओपन हो जाते हैं। तो हमें क्या करना है, देखो यहाँ पर सबसे पहले तो आपको राइट साइड में आ जाना है। राइट साइड में जहां पर आपको आपका प्रोफाइल फोटो दिखाई देगा ना, उसके एग्जैक्टली लेफ्ट साइड में यहाँ पर बहुत ही डॉट डॉट वाले ऑप्शंस दिखाई देते हैं। तो हमें क्या करना है, इस पे सिंपली क्लिक कर देना है। और जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो जैसे कि हम अपने फोन में playstore से app को download करते हैं, वैसे ही अगर आपको playstore से app को download करना है तो आप जो है सिंपली यहाँ पे playstore पे क्लिक कर सकते हो। और जैसे हम playstore पे क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली हमारा जो playstore है वो ओपन हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर एक ट्विस्ट है, वो मैं अभी बताता हूँ आपको, थोड़ी देर उसके लिए वेट करो। तो यहाँ पर अगर आपको जो भी download करना हो, जो भी ऐप download करना हो, उसे सर्च कर देना है। जैसे कि यहाँ पर हम सर्च कर देते हैं व्हाट्सएप, और जैसे हम व्हाट्सएप को सर्च कर देते हैं तो यहाँ पर हमारा जो व्हाट्सएप का ऐप है ना वो आ जाएगा। लेकिन यहाँ पर जो ट्विस्ट था वो ये है कि हम जो है अपने गूगल playstore से app को download नहीं कर सकते अपने pc में, क्योंकि जो गूगल playstore है ना वो बना है अपने फोन्स के लिए, तो वो जो है फोन्स के लिए ही वर्क करता है। तो जैसे कि यहाँ पर हम जो है इंस्टॉल वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे ना तो बहुत बार एरर आता है। सबसे पहले तो आपको यहाँ पे लॉगिन करना पड़ेगा। लॉगिन करने के बाद भी आपका जो ऐप है ना वो download नहीं होगा। जैसे कि अभी आपने देखा लोडिंग होने के बाद ऐप download नहीं हुआ। तो अब मैं आपको बताता हूँ दूसरे दो तरीके जो कि वर्किंग है और वो बहुत ही अच्छे से वर्क करेंगे। तो अब हम आ जाते हैं दूसरे तरीके पे। तो दूसरा तरीका कौन सा है, इसके लिए भी आपको जो है आपका जो गूगल क्रोम होता है उसे ओपन कर देना है। अब जैसे आप गूगल को ओपन कर देते हो तो यहाँ पर आपको क्या करना है, देखो अब अगर आपको जो भी ऐप को download करना होगा ना उस ऐप को सर्च कर देना है। जैसे कि अगर मुझे यहाँ पर download करना है व्हाट्सएप, तो हम क्या करेंगे, सिंपली हम यहाँ पे सर्च कर देंगे व्हाट्सएप download फॉर pc. तो आप जैसे यहाँ पे लिखोगे ना व्हाट्सएप download pc, तो यहाँ पर आपकी जो download लिंक है ना व्हाट्सएप की, यहाँ पर आप देख सकते हो download व्हाट्सएप और pc. तो हम जैसे इस पे क्लिक करेंगे तो हम जो है वेबसाइट्स में से जा करके एक एक ऐप को download कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों ये तरीका भी जो है बहुत ही हार्ड है और इसके लिए हमें जो है स्पेसिफिकली एक एक ऐप में जाना पड़ेगा और यहाँ से हमें उनकी वेबसाइट्स में से download करना पड़ेगा। लेकिन अब मैं आपको बताता हूँ तीसरा तरीका जो कि बहुत सिंपल तरीका है और वो तरीकों को जो है नॉर्मली सभी लोग यूज करते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना है, देखो अगर तीसरे तरीके से आपको ऐप को download करना है ना तो आपको क्या करना है, आपके pc में सबसे लेफ्ट साइड में आ जाना है। लेफ्ट साइड में यहाँ पर आपको जो स्टार्ट का बटन दिखाई देता है ना, इस पर क्लिक करना है। अब जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा Microsoft store, तो आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो सबसे पहले तो मैं जो है इस पेज को रिफ्रेश कर देता हूँ और जैसे हम रिफ्रेश करेंगे तो हमारा जो Microsoft store है वो दिखाई देने लगेगा। तो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा बहुत सारे ऐप्स दिखाई दे रहे हैं। तो हमारे फोन में जिस तरीके का playstore होता है वैसे ही हमारे pc में होता है Microsoft store. तो अगर हमें कोई भी ऐप को download करना है अपने pc में तो हम जो है Microsoft store की मदद से download कर सकते हैं। तो अब अगर मैं यहाँ से download करूंगा ना, जैसे कि ये रहा हमारा व्हाट्सएप, तो हम जैसे व्हाट्सएप पे क्लिक करते हैं और अगर मैं यहाँ पे download वाले ऑप्शन पे क्लिक करूंगा तो यहाँ से जो है बहुत ही परफेक्टली हमारा जो भी ऐप्स होता है ना वो download हो गए। तो जैसे कि अगर मैं यहाँ पे लॉन्च पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा पहले से ही ये जो है ऐप download होना स्टार्ट हो चुका है। तो फिलहाल के लिए मैं इसे पॉज कर देता हूँ। अगर आपको ये Video इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो इस Video को लाइक कर देना और सब्सक्राइब कर देना हमारे चैनल को। Video देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you so much.